नमस्ते दोस्तों, आप सभी का मेरे कुकिंग चैनल में स्वागत है। आज मैं ऐसी टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ, बिना बेसन का, बिना बिना मैदा, बिना सूजी का ऐसा रेसिपी बनाने वाली जिसको आप देखेंगे ना तो आप इसे ज़रूर बनाएँगे। एकदम हेल्दी, एकदम टेस्टी, एकदम स्पंजी मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ मैंने रात भर के लिए लगभग 150 ग्राम चने दाल को भिगा करके रख लिया था। एकदम अच्छे से ये फूल चुका है, ये एकदम अच्छे से फूल जाना चाहिए, तभी अच्छे से नाश्ता बनके तैयार होगा। अब यहाँ मैंने मिक्सर का जार लिया है, उसमें सारा ये चने का दाल डाल दूँगी। अब इसको डालने के बाद इसमें मैंने दो से तीन छोटे टुकड़े टुकड़े करके रखा था अदरक को डाल दी, चार से पाँच लहसुन डाल के अच्छे से इसको पीस करके एकदम इतना इसको महीन पीसना है ना, बहुत महीन पीसना है। जैसे हम बेसन का घोल बनाते हैं उस तरह से एकदम महीन रहना चाहिए, इसमें ज़रा सा भी दाना या दरदरापन नहीं रहना चाहिए। तो मैंने एकदम अच्छे से महीन एकदम पीस करके ले लिया। इसको एक बर्तन में हम निकाल करके ले लेंगे। यहाँ भी निकाल लिया, थोड़ा सा मैं इसको फेंट करके ले लेती हूँ। अब इसको मैं थोड़ा सा इसमें सामान ऐड करूँगी। इसमें मैंने एक चौथाई चम्मच डाल दिया लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो इसमें हरा मिर्च भी डाल सकते हैं पीसते समय। तीन से चार चुटकी इसमें हींग डाल दी हूँ। हींग ज़रूर डालें, हींग डालने से गैस नहीं बनता है। अब आधा चम्मच मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सामान डाल सकते हैं, स्वाद के अनुसार नमक डाल देने का है इसमें। और इसमें मैं डाल दूँगी आधा चम्मच चीनी। चीनी डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। अब इसमें मैं तीन से चार चम्मच दही डाल दूँगी। खट्टी दही रहेगा तो भी चलेगा और ताज़ा दही रहेगा तो भी चलेगा। अब डालने के बाद मैं इसको अच्छे से सारा सामान डालने के बाद फेंट करके ले लेती हूँ। इसमें पानी अभी बिल्कुल नहीं डालना है, पानी इसमें ज़रूरत भी नहीं है पानी डालने की, क्योंकि इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसको अच्छे से मैंने फेंट करके ले लिया है। अब मैंने यहाँ ले लिया है केक बनाने वाला बर्तन, सांचा जिसको बोलते हैं। इसे मैं थोड़ा सा अच्छे से तेल लगा करके ले लेती हूँ। तेल लगाने से ये चिपकेगा नहीं बिल्कुल। यहाँ मैंने लगा करके ले लिया। अब यहाँ मैं एक चम्मच में डालूँगी इनो। इनो का पूरा पैकेट मैंने लिया है और थोड़ा सा मैंने जो इसमें पीसा था दाल को उसका थोड़ा सा उसी मिक्सर जार में आ, पानी डाल करके मैंने इसमें डाल दिया है। तीन से चार चम्मच पानी। अब इसको अच्छे से फेंट करके ले लेने का है, इसको ज़्यादा लेट नहीं करने का है, इसको तुरंत बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लेने का। यहाँ मैं इसको इस बर्तन में अच्छे से ट्रांसफ़र करके ले लेती हूँ। अब इसको थोड़ा सा हाथों से टैप कर लेंगे ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए।
अभी ये ऊपर तक पूरा भर जाएगा, थोड़ा मैंने खाली इसको छोड़ा है और हरा धनिया मैंने कट करके रखा था, वो भी डाल देती ऊपर से। देखने में, खाने में दोनों अच्छा लगेगा, टेस्ट भी लगेगा और अच्छा लगेगा देखने में। यहाँ मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया था, इसके ऊपर से मैं स्टैंड रख के इसके ऊपर सारा रख करके बर्तन को ढक करके पंद्रह से बीस मिनट तक इसको अच्छे से मैं पकाऊंगी। यहाँ मैंने तेल डाल दिया है कढ़ाई में तड़के के लिए। अब एक चम्मच मैंने जीरा, एक चम्मच डाल दिया सफ़ेद तिल। अब इसमें मैंने डाल दिया है कड़ी पत्ता, तीन से चार डंडी कड़ी पत्ता बहुत अच्छे से डालना, इससे बहुत अच्छा लगता है। अब इसको थोड़ा सा मैंने चटक जाने दिया है। अब ये हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी लगभग छोटे ग्लास से आधा ग्लास पानी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है। पानी डालने के बाद इसको एक उबाल आने देने का है, ताकि अच्छे से थोड़ा पानी भी अच्छे से इसके साथ मिक्स हो जाए। अब यहाँ मैं डाल दूँगी एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से थोड़ा ये मीठा लगता है, खट अच्छा मीठा नमकीन दोनों टेस्ट आ, आता है। इसको एक उबाल आने के बाद मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी। ये हो चुका है। अब मैं यहाँ चेक करके ले लेती हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ ये बन के एकदम हो जा हो गया है, रेडी हो गया है। मैं चेक करके भी आपको दिखाती हूँ। ये हो चुका है बिल्कुल। अब इसको ठंडा होने के लिए मैं आ, रख देती हूँ। ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसको करेंगे। अब यहाँ ठंडा हो चुका है। अब इसको नाइफ़ की मदद से चारों तरफ से घुमाते हुए इसको इस तरह से कर लेने का। ये बहुत ही आसानी से छोड़ देता है, बिल्कुल नहीं चिपका रहता है। एक बर्तन में इसको मैं निकाल करके ले लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने आसानी से छोड़ दिया है, एकदम अच्छे से बन के रेडी हो गया है। अब मैं आपको कट करके भी इसको दिखाती हूँ। आप चाहे तो इसको स्क्वायर शेप में भी आ, आ, कट कर सकते हैं और चाहे तो इसको आप ट्रायंगल शेप में भी आ, इसको कट कर सकते हैं, पिज़्ज़ा शेप में। तो मैं इसको इस तरह से ही कट करके ट्रायंगल शेप में ही ले रही हूँ। मुझे अच्छा लग रहा है इस, इस तरह कट करने में। तो आपको जो मर्ज़ी हो आप उस तरह से इसको कट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल नहीं लग रहा है कि मैंने चने दाल का बनाया है। बेस बेसन का भी बना सकते हैं आप, चना दाल का भी बना सकते हैं।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना स्पंजी एकदम सॉफ्ट ढोकला बनके तैयार हुआ है। बिल्कुल नहीं लग रहा है कि मैंने चना दाल का बनाया है। अब जो मैंने तड़का लगा करके रखा था इसके ऊपर से सारा इस तरह से डाल दूँगी। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप देख सकते हैं इतना देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, तड़का लगाने के बाद खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है।
तो मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आएगा फ्रेंड्स तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जब मैं नया वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।